अब है न्यूज एनालिसिस। ये कुछ नया एनालिसिस हम लोगों ने जोड़ा है। इसका उद्देश्य अभी आने वाली एसआई का इंटरव्यू है, वहां पर भी ये काम आने वाला है। इसके अलावा आने वाले समय के अंदर चाहे एसआई हो चाहे आरएस हो या कोई दूसरी एग्जाम में आप लोग जाओगे तो वहां पर भी ये काम आने वाला है जी। News analysis. तो आज की बात करें, आज की एक खबर बड़ी तगड़ी वाली आई थी। क्या थी ये खबर, क्या है इसकी पूरी कहानी सुनना। प्रश्न आया था कि अल नीनो बढ़ा सकता है महंगाई, ईएमआई, किसकी बात कर रहे हैं, ईएमआई पर भी डालेगा असर। तो क्या है el nino और इस el nino का प्रभाव क्या होगा और इस el nino के प्रभाव से महंगाई कैसे बढ़ेगी और कैसे ईएमआई पर भी असर आएगा, इसकी कहानी यहां से आती है कि पहले तो हमें यह पता होना चाहिए कि भाई ये el nino होता क्या है, इसका प्रभाव क्या पड़ेगा और प्रभाव की वजह से जो ना देश की इकोनॉमी पे क्या प्रभाव पड़ेगा और क्या-क्या बातें यहां से आती हैं। देखो सबसे पहले हम बात करें, ये अपना वर्ल्ड मैप है और इस विश्व के मैप के ऊपर हम बात करें तो यहाँ पर कुछ धाराएं होती हैं जिनको हम लोग बोलते हैं महासागरीय जल धाराएं। महासागरीय जल धारा कहा जाता है। इसका मतलब यह है कि इस पूरे विश्व के अंदर पानी जो है वो स्थिर नहीं है, पानी जो है ना वो धीरे धीरे मूव करता रहता है। जब पानी तेज गति से चलती है तो उसको हम नाले और नदी के रूप में जानते हैं, और जब पानी बड़े क्षेत्र के अंदर, विस्तृत क्षेत्र के अंदर और धीरे धीरे मूव जो करता है उसको हम लोग बोलते हैं धाराएं। और इस महासागरीय जो जल धाराएं हैं ये दो प्रकार की होती हैं, एक तो होती हैं गर्म और बेटा एक होती है ठंडी जलधारा। एक तो गर्म जलधारा और एक होती है ठंडी जलधारा। अब इसमें क्या हुआ बेटा, ये जो अपना, ये जो है उत्तरी अमेरिका, ये तो आ जाएगा अपना उत्तरी अमेरिका है, और यहां पर हम बात करें ये अपना है दक्षिणी अमेरिका। अब सामान्य परिस्थितियों की बात करें, सामान्य परिस्थितियों की बात करें तो मेरे बच्चों याद रखना, सामान्य परिस्थितियों में इधर से इस प्रकार से एक जलधारा आती है। यहां पर महासागर है जिसका नाम है प्रशांत महासागर, ये प्रशांत महासागर है और इस प्रशांत महासागर में इस प्रकार से एक धारा चलती है, ये लो जी। और ये जो है ये ठंडी जल धारा है, ये कैसी है, ठंडी जल धारा है। और ठंडी जल धारा जो है ये आगे जाकर के इस अर्जेंटीना से टकराती है और टकराने के बाद बेटा पानी जो है ये उत्तर की ओर आता है, इस प्रकार से उत्तर की ओर आता है। और ये जो धारा है इसे कहा जाता है पेरू की धारा, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, पेरू की धारा। और ये कैसी है जल, ये कैसी है बेटा, तो याद रखना ठंडी जल धारा है, ठंडी जलधारा। इसका मतलब है कि सामान्यतः इधर से ठंडी जलधारा आई, ये अर्जेंटीना से टकराने के बाद उत्तर की ओर चलती है। आपको बता दूं यहां से अपनी भूमध्य रेखा कहां पर आती है, इस प्रकार से भूमध्य रेखा आती है, ठीक है बेटा, यहां से। और उसके बाद में अर्जेंटीना से टकराने के बाद उत्तर की ओर आती है पेरू के तट के साथ। यहां पर एक देश आता है जिसका नाम है पेरू।
यहां पर देश कौन सा है? पेरू। इस पेरू के तट के साथ आती है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं? पेरू की धारा, या इसे हम्बोल्ट की धारा भी बोल देते हैं। और ये ठंडी जल धारा है। अब इसका प्रभाव क्या पड़ा गुलगुलो, ये देखो, इसका प्रभाव ये पड़ा कि जब यहां पर ठंडा पार्ट होगा, जब इस क्षेत्र में पूरे में यहां पर ठंडी जल धारा चलेगी तो ये पूरा क्षेत्र में यहाँ पे तापमान जो है, इस पूरे क्षेत्र के अंदर हम बात करें, यहाँ पे तापमान क्या होगा? कम होगा। तापमान कम होगा, इसका इसका विपरीत होता है वायुदाब अधिक, क्योंकि तापमान और वायुदाब में विपरीत संबंध होता है, तो यहाँ पे वायुदाब अधिक होगा और हवाएं जो हैं वो हमेशा उच्च वायुदाब से न्यून वायुदाब की ओर चलते हैं। तो सामान्यतः इस प्रशांत महासागर से हवाएं जो है ये उत्तर की ओर चलती हैं और ये दोनों पार्ट जुड़े हुए हैं, तो हवाएं इस प्रकार से आते हैं उत्तर की ओर। और जब ये पार्ट होता है तो ऐसी स्थिति में ये जो अपना भारत है, इस भारत की बात करें, इस भारत के अंदर वर्षा जो है ना वो अच्छी होती है, मतलब सामान्य अच्छी होती है जी, वर्षा अच्छी जी। ये तो हो गई किसकी बात करें, सामान्य की बात करें कि भाई यदि सामान्यतः ऐसा हुआ तो ये यहां पर आ जाएगा, ठीक है, ये बात तो समझ में आ गई होगी। ये हो गया अपना प्रशांत महासागर जी। और ऐसी स्थिति में भारत में वर्षा कैसी होती है? अच्छी। लेकिन इस बार, लेकिन बेटा इस बार क्या हुआ, भूगोलवेताओं ने कहा, इस बार क्या कहा भूगोलवेताओं ने कहा, यहां से इसमें देखोगे आप, ये कहा कि इस बार जो है अल नीनो आएगा। इस बार क्या कहा? अल नीनो आएगा। अब अल नीनो क्या होता है वो बड़ी चीज है। अब अल नीनो की बात करें तो किसी कारणवश, किसी कारणवश इस पेरू की धारा के स्थान पर, पेरू की धारा है ना, इसी के, इसके स्थान पर, इसके स्थान पर उत्तर से दक्षिण की ओर, उत्तर से दक्षिण की ओर एक गर्म धारा चलती है, गर्म धारा, और उसे क्या बोलते हैं? El nino। अब समझो, किसी भी कारण, बहुत सारी भौगोलिक परिस्थितियां हो सकती हैं, उन भौगोलिक परिस्थितियों की वजह से ये जो पेरू की धारा है इसके स्थान पर उत्तर से दक्षिण की ओर इधर ये एक अपनी गर्म जल धारा चलने लग जाती है, जल धारा। और इस गर्म जल धारा चलने की वजह से इस पूरे क्षेत्र में तापमान ज्यादा हो जाता है। तापमान ज्यादा हो जाता है तो यहां पर वायुदाब कम है, और वायुदाब कम होने पर मतलब इस पूरे क्षेत्र की, ये पार्ट यहीं पर भी है, ये पार्ट यहीं पर भी है, तो यहां पर वायुदाब कम होने पर ये हवाएं उतर नहीं जाती हैं। अर्थात इस भारत की बात करें, जब भारत में अल नीनो होता है, अल नीनो का मतलब अपने यहाँ पे वर्षा क्या होती है? कम, वर्षा कम होगी, वायुमंडल जो है, ये वायुमंडल कैसा होता है? शुष्क होता है।
शुष्क। और एक अल नीनो होने पर अपने भारत में तापमान भी क्या होता है? अधिक होता है। इसका मतलब है कि पेरू की धारा के स्थान पर अल नीनो चल जाएगा या गर्म जल धारा चलने लग जाएगी, तो अपने भारत के अंदर, अपने भारत में बच्चों क्या होगा? अपने भारत में तापमान बढ़ेगा। अर्थात यदि हम बात करें कि ये जो अल नीनो आएगा, इस अल नीनो से तापमान अधिक होगा। एक तो बात ये यहां से आ गई, तापमान अधिक होगा और वायु कैसी हो जाएगी? शुष्क। अब तापमान अधिक हुआ तो इसका इफेक्ट कैसे पड़ता है? तापमान अधिक हुआ तो इसका इफेक्ट कैसे पड़ा बेटा? तापमान अधिक होने पर जो अपना फसल उत्पादन है, ये फसल उत्पादन क्या हो जाएगा? कम। गुरुजी ऐसा क्यों? तो बेटा आप लोग ज्यादातर आप में से बच्चे जो है ना किसानों के बेटे हैं, आप में से ज्यादातर बच्चे जो है ना वो किसानों के बेटे हैं और वो कई परिस्थितियों को अच्छे से समझते हैं। जैसे मैं कहूं कि सामान्यतः मैं किसकी बात करता हूं, अपने गेहूं की बात करें, जैसे यहां पे सब कुछ लिखा गया था इसके अंदर कि हम गेहूं की बात करें तो सामान्यतः 20 से 25 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर जो है ना, या 25 से 30 भी कह सकते हैं, ये टेम्परेचर बेहतर होता है। सामान्यतः 20 से लेकर के 30 डिग्री सेल्सियस की बात करें, ये गेहूं के टेम्परेचर के बेहतर होता है। और आपने भी देखा कि सुबह जब तापमान ज्यादा होता है, ये बीच में बहुत आते हैं जी, आपने देखा होगा जब तापमान ज्यादा होता है तो गेहूं है ना वो सफेद पड़ जाता है, गेहूं उगता नहीं है। इसका मतलब ठंडे के मौसम में वो उगता है। अब यदि तापमान अधिक हुआ तो उससे गेहूं का उत्पादन ही नहीं होगा, अर्थात फसल उत्पादन क्या होगा? कम होगा। फसल उत्पादन कम हुआ तो अपनी जो खाद्यान्न फसलें आती हैं उन खाद्यान्न फसलें भी कम हो गई, और कम हो गई तो महंगाई क्या हो जाएगी? बढ़ेगी। इसका मतलब है कि इसका मतलब यह हुआ कि यदि अल नीनो आया तो वर्षा कम, जलवायु में परिवर्तन और तापमान ज्यादा, और तापमान ज्यादा तो उत्पादन कम, और उत्पादन कम से खाद्यान्निक फसलें महंगी होंगी। अब खाद्यान्निक फसलें महंगी हुई, इसका मतलब यह हुआ कि महंगाई बढ़ी है, महंगाई बढ़ी है, भारत में भी बढ़ेगा तापमान, महंगाई बढ़ी और महंगाई बढ़ती है तो इस महंगाई नियंत्रण की बात करें, अब आता है महंगाई का नियंत्रण, और महंगाई का नियंत्रण कौन करता है? आरबीआई। और इस आरबीआई के द्वारा दो टूल्स अपनाई जाती हैं। आरबीआई के द्वारा महंगाई नियंत्रण करने के लिए दो टूल्स अपनाई जाती हैं। बेटा वो दो टूल्स कौन सी आती हैं? एक तो आता है बैंक दर, एक तो कौन सी आती है? बैंक दर, और एक आता है रेपो दर। अर्थात बैंक दर बढ़ा देने से मार्केट के अंदर पैसे कम हो जाएंगे और बैंक रेट दर बढ़ाने से भी मार्केट में पैसे कम हो जाएंगे। इसका मतलब है यदि मार्केट में पैसे नहीं होंगे तो लोग खरीद नहीं पाएंगे, खरीद नहीं पाएंगे तो चीजों का भाव अपने आप कम हो जाएगा। एक चीज याद रखना, महंगाई तभी बढ़ती है जब हम लोग ज्यादा खरीदने वाले हो जाते हैं, हमारे पास पैसे बहुत हो गए, बहुत सारे पैसे हो गए तो हम दुकान पे जाएंगे, भाई लेना है, खरीदना है, खरीदना खरीदना, तो दुकानदार सोचेगा यार इतने सारे लोग खरीदने आ रहे हैं, इनके पास तो पैसे बहुत हैं, चलो दो कीमत बढ़ा दें। तो जब लेने वाले ज्यादा होते हैं, उनके पास पैसे ज्यादा होते हैं, तब महंगाई बढ़ती है। लेने वाले नहीं होंगे, उनके पास पैसे भी नहीं होंगे, तो वो कहेगा यार लेने वाले कम है, पैसे भी कम है, तो क्यों ना मैं इनकी कीमतें कम कर दूं। तो बाजार में पैसे कम करने के लिए बैंक दर और रेपो रेट को बढ़ा दिया जाता है, और इसीलिए ये आरबीआई जो है ये इस महंगाई कंट्रोल को करता है। वो पेज जी। अब यहीं से एक प्रश्न और आता है बेटा कि अपने बैंक दर की बात करें कि वर्तमान में आरबीआई के द्वारा जो बैंक दर है वो कितना कर दिया गया। जी बताओ, दिखा यहां से कोई। बैंक दर में कितना कर दिया बेटा, बताओ यहां से कोई बच्चा बता सकता है क्या? तो बैंक दर जो साढ़े छह थी उसे बढ़ा करके छह पॉइंट पिचहत्तर कर दिया, छह पॉइंट पिचहत्तर कर दिया। एक तो ये याद रखना छह पॉइंट पिचहत्तर। और रेपो रेट जो है इसे बढ़ा करके कितना कर दिया, सिक्स पॉइंट फाइव जीरो। तो अब आपसे पूछा जाए, पूछा जाए कि अल नीनो का राजस्थान के यह भारत के ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो बेटा सीधा सा प्रभाव है कि अल नीनो जो है ये पेरू की धारा के स्थान पर, पेरू की धारा किसकी बात कर रहा हूं मैं, अल नीनो जो है ये पेरू की जो धारा, जो ठंडी जल धारा दक्षिण से उत्तर की ओर चलती है, उसके स्थान पर उत्तर से दक्षिण की ओर चलने वाली गर्म जल धारा है। और जब अल नीनो होता है तब तापमान अधिक होता है, जिसकी वजह से फसल उत्पादन कम होता है, और फसल उत्पादन कम होने से खाद्यान्निक फसलें बढ़ती हैं, महंगाई बढ़ती है। और महंगाई नियंत्रण के लिए काम कौन करता है, आरबीआई। और आरबीआई ने इस महंगाई नियंत्रण के लिए अपने बैंक दर और रेपो रेट जो है इसको इंक्रीज करता रहता है, ताकि, और जब ये बैंक रेट और रेपो रेट बढ़ती है, जब ये बढ़ती हैं तो बेटा जो ईएमआई होती है, ईएमआई का मतलब जो अपनी प्रतिमाह जो किस्त जाती है, प्रतिमाह जो हम लोग किस्त लेते हैं ना, चाहे कार की लें या होम लोन की लें, वो बढ़ जाते हैं। जब होम लोन की, होम लोन की रेट बढ़ जाएंगी या कार लोन बढ़ जाएगा तो हम कार लेना ही क्या कर देंगे, कम कर देंगे ना भाई। कार लेना बंद कर देंगे तो कंपनी वाले कहेंगे यार लोग कार ही नहीं ले, तो क्या करें, थोड़ा सा इसकी रेट कम कर दो। इसका मतलब जब कारों की रेट ज्यादा होगी, कारों की रेट कम होंगी, तो फिर दोबारा खरीदेंगे। अर्थात आरबीआई करता रहता है, कभी बढ़ाता है कभी घटाता रहता है। तो बैंक दर अब छह पॉइंट पिचहत्तर और रेपो रेट कितनी कर दी गई, छह पॉइंट पचास। और अब ये जो है ना, ये राजस्थान की या पूरे भारत की जो इकोनॉमी है इसके ऊपर प्रभाव डालने वाला है। तो ये था अपना आज का न्यूज एनालिसिस। और ये जो न्यूज एनालिसिस है हम लोग रेगुलर अब करते रहेंगे, जो भी चीज अच्छी आएगी वो याद रखना। ये भी याद रखना कि बैंक दर और रेपो रेट बढ़ने से ईएमआई पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो प्रतिमाह जो किस्त आती है ये भी क्या होती है, बढ़ती हैं जी, ये भी क्या होती है मेरे गुरु, बढ़ती हैं। क्लियर? ओके, तो ये थोड़ा सा अच्छे से ध्यान में रखना है। चलें आगे जी।